Hello friends, welcome back to my kitchen. तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ paw bhaji. मैंने ये paw bhaji मुंबई स्टाइल में बनाई है और साथ साथ बहुत ज़्यादा मैंने हेल्दी बनाई है। तो चलिए देखते हैं हम अपने कैसे paw bhaji बनाई है। ये देखिए, हमें paw bhaji बनाने के लिए ये सारे वेजिटेबल्स की ज़रूरत होएगी। आजकल तो वैसे ही विंटर चल रहा है, तो आप जितनी चाहे उतनी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। इसमें मैंने green chilli, cauliflower, broccoli, tomato, beetroot, carrot, potato और इसमें हमें paw bhaji बनाने के लिए ऐसा कोई भी वेजिटेबल को अलग से बॉईल नहीं करना होगा। मैं डायरेक्टली आपको उसमें कुकर में दिखाती हूँ कैसे मैंने इसको बनाया है। इसमें दो ही मसाले हमें चाहिए होंगे, एक हमारा paw bhaji मसाला, दूसरा सॉल्ट, ये green chilli chop, coriander, onion chop, capsicum chop and मटर। तो देखिए आज अपनी हेल्दी वे में हम paw bhaji बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी paw bhaji की ग्रेवी फर्स्ट। आप कोई भी कुकर ले सकते हैं। वन Tbsp Oil डालेंगे और साथ ही साथ हम इसको मुंबई स्टाइल में बना रहे हैं और साथ में हेल्दी में, तो हम इसको बड़े अलग और यूनिक वे में बनाएंगे। तो हम इसमें अपना ये paw bhaji मसाला ऐड करेंगे और Jeera. Jeera ऑप्शनल है। तो ये जो मैंने paw bhaji मसाला लिया है, ये मैं हाफ़ अभी यहाँ पर ऐड करूँगी और हाफ़ बाद में ऐड करेंगे हम। मेक श्योर जब भी आप अपना paw bhaji मसाला डालें, आपका जो फ्लेम है वो सिम होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका paw bhaji मसाला जल गया तो फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। आप जल्दी से अपना वेजिटेबल्स में ऐड कर दीजिए जो जो आपके पास अवेलेबल होगा। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अपने सारे vegetable, potato, cauliflower, carrot and इसको नीचे स्टेयर कर लेते हैं। Bittroot आपको ज़रूर ऐड करना है, क्योंकि मैं कोई इसमें आर्टिफिशियल कलर नहीं डाल रही हूँ। मैं इसका एकदम रेड कलर लेके आऊँगी जैसे कि हमें मार्केट स्टाइल में मिलता है। तो आप Bittroot को स्किप ना ही करें तो ठीक रहेगा। Bittroot आप ज़रूर डालिए, इससे पूरा आपका मार्केट स्टाइल वाला paw bhaji बनेगा। और टमाटर आप इसमें देख सकते हैं, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा अच्छा खट्टा फ्लेवर चाहिए paw bhaji में तो टमाटर आप ज़्यादा ऐड करिए, नहीं तो नॉर्मली आप तीन से चार टमाटर ऐड कर सकते हैं। ये देखिए सारे वेजिटेबल मैंने इसमें डाल दी, इसको स्टेयर करना है। broccoli डाल के paw bhaji का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो एक बार आप broccoli भी ऐड करना।
ये देखिए, ऐसा जितना भी हमारा इसमें paw bhaji मसाला था वो अच्छी तरह से कोट हो गया हमारे वेजिटेबल्स पे। हम इसको दो विसल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें वाटर ऐड करेंगे। इसको हम मिक्स करके आप चाहे तो सॉल्ट इसमें ऐड कर सकते हैं या तो आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। देखिए मैं अभी इसको कवर करके दो विसल के लिए छोड़ देती हूँ। चलिए साथ ही साथ हम अपनी paw bhaji की रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो हम एक पैन लेंगे, उसमें हम ऑयल डालेंगे। मैं ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं हमेशा अपना जो भी रेसिपी अपलोड करती हूँ उसको बहुत हेल्दी वे में चाहती हूँ बनाना। इसमें मैं अमूल बटर नहीं यूज़ कर रही, न्यूट्रीलाइट का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो अमूल बटर यूज़ कर सकते हैं, उसमें और भी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आएगा। हम इसमें चॉप अपनी हमने अनियन डालनी है और उसे पिंकिश तक हमें फ्राई करना है जब तक वो गोल्डन पिंक ना हो जाए। ये देखिए हमें इसे अच्छी तरह से फ्राई करना है और साथ ही साथ मैं इसमें अपनी ऐड करूँगी चॉप Capsicum, क्योंकि मुझे इसमें थोड़ा क्रंची फ्लेवर चाहिए, तो आप इसको अभी ऐड करें अनियंस के साथ। ये देखिए इसे हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। ये बहुत ही इजी वे में मैंने आपको सिखाया है। चलिए हम चेक करते हैं अपना हमारा वेजिटेबल कुक हुआ नहीं हुआ। ये देखिए हमारा वेजिटेबल प्रॉपर कुक हो गया है और कितना सुंदर लग रहा है देखने में, आप देख सकते हैं। आप उसको मैश करेंगे सारी वेजिटेबल। ये हमारी जितनी सारी जो वेजिटेबल है अभी बॉयल हो गई है, तो ये ईज़िली हम इसको मैशर से मैश कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारी वेजिटेबल अभी मैश कर दी है। इससे जो फ्लेवर आता है ना वही हमारे paw bhaji में टेस्टी फ्लेवर आता है। क्यों, क्या होता है, कई लोग उसको मिक्सी में भी ग्राइंड कर लेते हैं बट उससे वो फ्लेवर नहीं आ पाता है। तो आप कोशिश करिए इसको इस तरीके से पूरा मुंबई स्टाइल में बनाने का। ये देखिए हमारा अनियन एंड Capsicum भी फ्राई हो चुका है। आप इसमें अपना मसाला ऐड करेंगे जो मैंने आपको बताया था, और थोड़ा सा सॉल्ट। सॉल्ट आप थोड़ा केयरफुल होकर डालना क्योंकि आपने बॉयल वेजिटेबल में भी सॉल्ट ऐड कर रखा है।
बस इसको हम फ्राई करेंगे, क्योंकि paw bhaji का मसाला है, हम उसको अच्छी तरह से फ्राई नहीं करना, नहीं तो उसका जो भी फ्रेगरेंस है, फ्लेवर है, वो सब निकल जाएगा। हम इसमें ऐड करेंगे अपना ग्रीन चिली, ये ऑप्शनल है। और जितना हो सके ग्रीन चिली को आप बारीक काटें, बिल्कुल छोटा छोटा, उससे क्या होगा, उसका टेस्ट अच्छा आएगा। अगर आप बड़ी चॉप कर देंगे तो वो नज़र आएगी आपकी paw bhaji की ग्रेवी में। तो चलिए देखते हैं अपना हम ग्रेवी हमारा कैसा हुआ है। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से मैश हो गया है। अगर आपके पास ये मैशर नहीं है तो आप एक काम करिए, आप अपने घर में गिलास होता है, गिलास से भी इसको मैश कर सकते हैं, उससे भी ईजिली हो जाएगा। तो ये अपना तो ये अपना वेजिटेबल का प्यूरी हम फ्राई वेजिटेबल में डालेंगे। ये देखिए मैं जैसे डाल रही हूँ। और एक चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखना, जब भी आप paw bhaji बनाएं तो जो आपका सरफेस है वो एकदम फ्लैट होना चाहिए बर्तन का। जैसे कि आप देखते हैं बाहर भी हम खाते हैं तो वो तवा जो होता है बिल्कुल फ्लैट होता है। उसमें क्या होता है, ये पूरी अच्छी तरह से प्रॉपर कुक होती है चारों तरफ से। तो हमें paw bhaji की ग्रेवी को इवन ही कुक करना पड़ता है। ये देखिए हमने उसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी घी। घी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, इससे आपका वेट भी नहीं बढ़ता है। नॉर्मली लोग बटर ऐड करते हैं तो मैं थोड़ा घी ऐड करा है, इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। चाहे तो स्किप कर सकते हैं, बट मेरी एडवाइस है कि अगर बच्चे ये लोग खा रहे हैं तो उसमें घी ज़रूर ऐड करें, विंटर्स के लिए अच्छा होता है। अब इसे हम कवर कर देंगे दो मिनट के बाद। चलिए दो मिनट के बाद देखते हैं हम, इसमें बॉयल आ चुका है। ये देखिए हमारी ग्रेवी paw bhaji की रेडी हो चुकी है। इसका देखिए कलर कितना प्रीटी आया है। और ये हमने इसमें कोई भी आर्टिफिशियल कलर ऐड नहीं करा। ये जो कलर आया है Bittroot का कलर आया है। मैंने आपको शुरू में इसलिए बोला था कि आप जो भी बर्तन हो आपका उसका फ्लैट हो सरफेस, क्योंकि हमें इसको यहाँ पे मैश करना होता है। ये देखिए जैसे हम बिल्कुल लग रही है ना मुंबई स्टाइल की paw bhaji. तो आप लोग भी अपने घर में बनाइए इस विंटर्स पे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना चॉप Corinder. Corinder जितना ज़्यादा आप ऐड करेंगे उतना ही अच्छा इसका फ्लेवर आएगा। तो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है मेरी paw bhaji की ग्रेवी। अब हम इसमें अपना बटर ऐड करेंगे और इसे कवर करके रख देंगे फॉर टू मिनट।
तो साथ ही साथ हम अपने पाव भी रेडी करते हैं। तो मैंने अपने paw bhaji के पाव ईज़िली मार्केट में अवेलेबल हो जाते हैं। मैं, मैं बहुत जल्दी पाव की रेसिपी भी अपलोड करूँगी ताकि वो भी आप इजीली घर में बना लें। ये देखिए हमने अपने पाव रख दिए हैं। अब हम इसमें बटर अप्लाई करेंगे। यहाँ तो बटर अप्लाई करना ही पड़ेगा, अगर आपने यहाँ बटर अप्लाई नहीं करा तो आपकी paw bhaji का पूरा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और वैसे भी बिना बटर के तो paw bhaji अधूरी ही रहती है। ये देखिए मैं बटर लगा दिया इसमें। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में जैसे बोला था कि ये मुंबई स्टाइल की paw bhaji है जो हम मुंबई स्ट्रीट में खाते हैं, तो उसका टच देने के लिए अब मैं आपको दिखाती हूँ मैं क्या कर रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ बटर डालेंगे हम एंड जो हमने अपनी भाजी रेडी करी है वो भाजी हम यहाँ ऐड करेंगे एंड थोड़ा सा Corinder ऐड करेंगे। जब अपना भाजी में डाल रहे थे Corinder तो थोड़ा सा उसमें से रख लीजिए सिंपल, और इसमें ऐड करिए, इसे अच्छी तरह से मिक्स करिए। ये देखिए हमारा मुंबई स्टाइल वाला। अभी हम पाव भी बनाएंगे आपके लिए। आपको एक पाव उठाना है, उसको टैप करना है और रखना है। ठीक इसी तरह से हमें सारे पाव में थोड़ी-थोड़ी भाजी लगानी है। ये देखिए जिस तरह से मैं लगा रही हूँ। एक बार इस-, इसको आप डेफिनेटली ट्राई करना, because इससे जो आपकी paw bhaji का फ्लेवर बहुत ज़्यादा टेस्टी आएगा। ये देखिए अब इसको हम अच्छी तरह से क्रिस्पी करेंगे। मैं इसको टर्न कर रही हूँ। जो मैंने इसमें अपनी, अ, paw bhaji की ग्रेवी लगाई थी वो इस तरह से कुछ दिखेगा आपको। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना जो नए हैं मेरे फ्रेंड्स। तो अभी हमारी भाजी भी रेडी हो चुकी है और पाव भी रेडी हो चुके हैं। चलिए हम प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं। ये देखिए हमारी paw bhaji बनकर रेडी हो चुकी है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप प्लीज़ अपने घर में ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको मेरी paw bhaji कैसी लगी है। And thank you for watching my video friends. Please subscribe, like and comments. Bye bye friends.